मौसम सर्द था राजनेतिक पारा चरम पर और हो भी क्यों न राहूल गांधी ने तमाम राजनेतिक समिकर्णों को धत्ता बताते हुए तै किया कि वो अटल विहरी वाच्वे की समाधी पर जाएंगे जिसकी तस्वीरे भी सामने आई कडाके की ठंड में राहूल गांधी सफेड टीचर्ट में नंगे पैर अटल जी की समाधी की परिकर्मा करते दिखे लेकिन इस परिकर्मा के साथ ही वो तस्वीर भी ताजा हो गई जब उनके खुद के नेता नरसिमा राओ का शव कॉंग्रेस पार्टी के मुख्याले के बाह रखा रहा लेकिन किसी ने भी गेट नहीं खोला इसके बाद उनके शव के साथ क्या हुआ वो जानना भी जरूरी है पूरी कहानी सुनिए साल 1991 में जब सफेड धोती और गूर्डन सिल्क कुर्ता पहने नरसिमा राओ ने प्रधान मंत्री पद की शपत ली तो लोगों को उ उमीदे थी उनके कारिकाल में ऐसा हुआ भी हलकि राजधानी के सियासी गल्यारों में अपनी धमक जमाने वाले नरसिमा राओ को निधन के बाद यहां अंतिम संसकार तक नहीं मिला तमाम सियासत के बाद उनके शव को अंतिम संसकार के लिए हैदरावाद ले जाया गया व तकालीन ग्रह मंतरी शिवराज पाटिल ने राओ के छोटे बेटे प्रभाकर को सुझाओ दिया कि अंतिम संसकार हैदरावाद में किया जाये नरसिमा राओ का शव उनके निवास इस्थान नो मोतिलाल नहरू मार्क पर लाया गया यहां कॉंग्रेस के दिगज नेता गुल जनम भूमी में पूरे सम्मान के साथ किया जाएगा कहा गया कि कॉंग्रेस का आला कमान नहीं चाहता था कि राओ का अंतिम संसकार दिल्ली में हो घंटों सियासत के बाद आखिरकार परिवार अपना फैसला बदलता है और तैह होता है कि नरसिमा राओ का अंतिम संसकार दि बनने का रास्ता साफ हुआ था ये था कॉंग्रेस का मुख्याले अमूमन पार्टी के किसी बड़े नेता के निधन के बाद उसके शव को कुछ समय पार्टी ऑफिस में रखने की प्रथा थी ताकि कारिकरता शर्धांजली अर्पित कर सके लेकिन राओ के साथ ऐसा नहीं था अपने अंतिम दिनों में वो कॉंग्रेस से थोड़ा नाराज भी थे एरपोर्ट की रास्ते राओ का शव लेकर परीजन जब कॉंग्रेस मुख्याले के बाहर पहुँचे तो गेट ही नहीं खुला विरे सितापती लिखते हैं कि राओ का शव करीब आदे घंटे तक कॉंग्रेस पार्टी के दफ्तर के बाहर एरपोर्ट की गाली में रखा रहा परीजन अंदर जाने का इंतिजार करते रहे जब गेट नहीं खुला तो ठक हार कर एरपोर्ट की तरफ रवाना हो गए हलाकि उस वक्त सुन्या गांधी भी पार्टी दफ्तर के अंदर ही मौजूद थी उदर वरिश पत्रकार संजे बारू अपनी किताब 1991 हाउ पीवी नर्सिम्मा राओ मेड हिस्ट्री में लिखते हैं कि नर्सिम्मा राओ इस देश के पहले एक्सिडेंटल प्राइम निस्टर थे बारू लिखते हैं कि साल 1947 के बाद अगर भारत के इतिहास में कोई साल महत्वपूर है तो वो साल यही था जड़ नर्सिम्मा राओ देश के प्रधानमंत्री बने थे संजे बारू ने एक इंटर्विव में अपनी किताब के बारे में बताया था कि राओ ने इसी साल अपना नाम इतिहास के पन्नों में दर्ज कर लिया था क्योंकि भारत में कई फैसले होने बाकी थे और उन्हें राओ ने पूरा कर अपनी अलग जगह बनाई लेकिन इस बीच ही वो कॉंग्रेस से दूर भी होते चले गए साल 1986 में देश के प्रधानमंत्री की कुरसी पर राजीव गांदी थे और वो हर बड़े फैसले पार्टी नेताओं की मर्जी से ही लेना पसंद करते थे यही वज़े थी कि जब उन्होंने कंप्यूटर को भारत में लाने का फैसला किया तो उन्होंने अपने मित्र से सबसे पहले कहा कि पता नहीं कॉंग्रिस के पुराने सदत से मेरी बात को कैसे लेंगे इस बात का जिक्र बीवीसी के एक रिपोर्ट में भी किया गया है उस दोरान देश के रक्षामंत्री नरसी महराओ थे नरसी महराओ के बेटे प्रभाकर भी उस दोरान कंप्यूटर से जुड़ा सामान बनाने की कंपनी स्थापित करने का फैसला कर चुके थे नर्सी माराओ ने अपने बेटे से फोन पर बात की और अपने बेटे से कंप्यूटर का सैंपल दिली मंगा लिया सैंपल दिली आया और एक व्यक्ति को उन्हें कम्प्यूटर सिखाने की जिम्मेदारी दी गई नर्सिमा राओ शुरू से ही टेक्नलोजी में रुची रखते थे और उन्होंने इसे सीखने के लिए पूरी मेहनत भी की करी छे महने तक रात दिन वो इसमें जोटे रहे और आखिरकार कम्प्यूटर सीख कर ही दम लिया उन्होंने ना सिर्फ कम्प्यूटर चलाना सीखा बलके कोडिंग तक भी सीख डाली बाद में फिर राजिव गांधी और नर्सिमा राओ के कारण ही भारत में कम्प्यूटर आयात का रास्ता साफ हो सका अब आप सोच रहे होंगे कि कम्प्यूटर की कहानी क्यूँ तो आपको बता दें नर्सिमा राओ के बारे में जिन लोगों को नहीं पता उनके बारे में उनका जानना बहुत जरूरी है ताकि समझ सके कि भारत की राजनिती में आज के डिजिटल इंडिया में नर्सिमा राओ का क्या योगदान रहा और ऐसे वक्त में कॉंग्रेस पार्टी यानि कि जब राहूल गांधी अटल विहरी बाश्पे की समाधी स्थल पर उसकी परिक्रमा करते हैं तो यहाँ जानना जरूरी हो जाता है कि नर्सिमा राओ के साथ कॉंग्रेस पार्टी का वेवार कैसा रहा कि किस तरीके से जब शब नर्सिमा राओ का शब कॉंग्रेस पार्टी के मुख्याले के बाहर रखा रहा तो दर्वार का दर्वाजा भी नहीं खुला